हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग एचएससी महाराष्ट्र बोर्ड का सिलेबस आगे पढ़ रहे हैं, तो ये उसी का ये थर्ड लेक्चर है और ये चैप्टर का नाम है kinetic theory of gases and radiation और ये थर्ड नंबर चैप्टर है। और इसके पहले हमने एक और चैप्टर कवर किया है जिसका नाम ऑसिलेशन है, है ना। तो ऑसिलेशन को भी अगर आपने नहीं देखा तो आप जरूर देख लीजिए। एक एक करके सारे चैप्टर्स हम कवर कर रहे हैं और बोर्ड की चिंता से आपको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर जो लोग भी बोर्ड के लिए टेंशन में हैं वो टेंशन जरा भी मत लीजिए, आसानी से आप कर सकते हो, इतना मुश्किल नहीं है। जो हम यहाँ पे आपको करवा रहे हैं वो बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे कि बोर्ड में आता है। तो और हम आपको यहाँ पर बोर्ड के आए हुए सवाल भी दिखाते हैं कि ये सवाल देखो ऐसे आया और हमको ये पढ़ना है। बोर्ड के वक्त पे वैसे ही तैयारी करनी जरूरी है। तो अगर आप टेंशन में हो तो ऑब्वियसली आपका टेंशन दूर हो रहा होगा मेरे हिसाब से। हमारे साथ आप चलेंगे तो इस चैनल पे और आपको दूसरे वीडियोस भी मिलेंगे, जैसे केमिस्ट्री के चापू चकमा सर के लेक्चर्स मिल रहे हैं, उसको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। उसके बाद मैथ्स और बाकी ज्योग्राफी और अलग-अलग बायो के भी सब्जेक्ट्स आने वाले हैं, है ना। तो फिजिक्स में जैसे कि रोटेशनल डायनामिक्स एक तरफ चल रहा है, एक तरफ फिलहाल kinetic theory of gases and radiation चल रहा है। तो ये Kinetic Theory of Gases का थर्ड लेक्चर है। इसमें मुझे ऐसा लगता है कि आज ये ओवरऑल फिनिश हो जाएगा, तो आप आखिरी तक बने रहो, बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है ना। और हम फिलहाल थ्योरी पार्ट कर रहे हैं, न्यूमेरिकल भी आगे चल के करेंगे, वो भी आपको अपडेट यहाँ से मिल जाएगा। अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है, नए हैं, तो आप बिल्कुल सब्सक्राइब करिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें, ठीक है। एक बात और मैं अनाउंसमेंट कर दूं यहाँ पर कि हमारे ही चैनल पे एसपीआई के लेक्चर्स स्टार्ट हुए हैं। एसपीआई आपको मालूम ही होगा, सर्विस प्रिपरेटरी इंस्टीट्यूट औरंगाबाद, जिसका नाम आज के डेट पे संभाजी नगर है। गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने 1977 में स्टार्ट किया था, in view of to increase the number of students who are getting into National Defence Academy. तो इस वजह से आप एसपीआई काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो भी आपके जूनियर्स, आपके भाई बहन तैयारी कर रहे हैं एसपीआई की, वो भी uh, उसको uh, जो है uh, सीख सकते हैं उस लेक्चर से। उसी सीरीज है जिसमें मैथ अभी स्टार्ट हुआ, आगे भी स्टार्ट होगा। उनका एग्जाम 28 अप्रैल को है, तो उसके लिए भी आप देख सकते हैं कि तैयारी करने का भी वक्त है, तो उनको भी आप प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया हुआ है, ओके। तो चलिए बिना वक्त बर्बाद किए हुए शुरू करते हैं आज का सिलसिला, ठीक है, ओके। तो भाई साहब हम जो पढ़ रहे थे वो है degree of freedom. Degree of freedom का डायरेक्ट जो है लॉन्ग क्वेश्चन तो मुझे नहीं दिखा, ओके, लेकिन डिग्री ऑफ फ्रीडम के ऊपर आपका क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव में। मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिखाता हूँ, ठीक है। अभी देखो ये है।
आपका ऑब्जेक्टिव सवाल है ना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसके अंदर आप देखेंगे तो polyatomic, polyatomic molecules having F vibrational modes और the ratio of two specific heat C P and C V, ये है उसके से जुड़ा हुआ सवाल। उसके बाद इसमें और भी है, जैसे कि ये देखो, ये पूछा है number of degree freedom, degree of freedom for rigid diatomic molecules is. उसके बाद बोला है specific heat capacity for water is. ये सब ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ने के बाद ही आपका बनने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है। तो देखो, डिग्री ऑफ फ्रीडम एक ऐसा चीज है, मतलब यहाँ से बात से ही समझ आ रहा कि डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब आजाद होने के तरीके। डिग्री का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ वेज, ठीक है, ओके। तो ये नंबर ऑफ वेज, आजाद होने के तरीके का मीनिंग क्या है भाई, है ना, आजाद होके क्या करेगा वो, वेलोसिटी होगी उसकी, है ना, रफ्तार होगी, वो वेलोसिटी से जा सकता है, मूव कर सकता है। तो इन जनरल अगर देखा जाए तो तीन उसके डायरेक्शन में वेलोसिटी हो सकती है, एक्स वाई एंड जेड। और ये लीनियर वेलोसिटी की हम बात कर रहे हैं, लेकिन साइमल्टेनियसली उसके रोटेशनल मोशन भी हो सकते हैं, स्पिनिंग हो सकता है, तो उसकी वजह से आ, जो है वो रोटेशनल Kineticienergy भी होगी, मतलब ओमेगा एक्स, ओमेगा वाई और ओमेगा जेड भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो ये Kineticienergy को जो है वो रेफर करता है, जो वेलोसिटी है Kineticienergy को रेफर करेगा, मतलब वो ट्रांसलेशनल हो या रोटेशनल मोशन हो, ठीक है। तो इसका मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम उस पर डिपेंड करने वाला है। तो हम सिंपली यहाँ पे ये समझते हैं, जैसे Kineticienergy अगर आप देखें, देखें तो ट्रांसलेशनल का हाफ एम वी स्क्वायर होता है। अगर हम रोटेशनल की बात करें तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर इसका फॉर्मूला होता है, ये सबको मालूम है, ठीक है, ओके। अगर आप अब देखोगे तो आपका यहाँ पर जैसे कि मान के चलिए हीलियम एक गैस है जो कि मोनोएटॉमिक है, हमको मालूम है, और इन जनरल उसके तीन वेलोसिटी हो सकते हैं, ठीक है, ट्रांसलेशनल वाले, ठीक। तो उसमें अगर देखा जाए तो हम अगर देखें तो V X, V Y, V Z है ना, तीन इसके ट्रांसलेशनल के, और ओमेगा एक्स, ओमेगा वाई और ओमेगा जेड तीन रफ्तार भी हो सकते हैं रोटेशनल के, ठीक है। सिमिलरली दो और यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिए हैं, ठीक। जो ये हमारा मोनोटोमिक है उसका ये शेप होगा स्फेरिकल, आपको पता है। जो डायटोमिक है उसका शेप कैसा होगा, इस तरीके से डम्बल शेप होगा, एक लाइन है जिसपे दो स्फीयर्स लगे हुए हैं, ठीक है, दोनों साइड पे आपको पता है, ठीक है। जो ट्राइएटॉमिक होगा वो अगर मान के चलो ट्राइएटॉमिक नॉन लीनियर और पॉलीएटॉमिक है तो इसके अंदर कुछ इस तरीके के शेप हो सकते हैं, जैसे कि एच टू ओ होता है तो यहाँ पर ऑक्सीजन होता है और दो इस तरीके से हाइड्रोजन लगा होता है, तो कहीं वी शेप का इस तरीके से बनता है हमारा, ठीक है। तो ये ट्राइएटॉमिक नॉन लीनियर और यहाँ पे पॉलीमर पॉलीएटॉमिक है। ट्राइएटॉमिक मैंने क्या बोला, नॉन लीनियर बोला, ठीक है। तो वैसे ही मैंने नॉन लीनियर क्यों बोला, क्योंकि एक लीनियर वाली भी कुछ चीज़ होती है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, ये केमिस्ट्री में सिखाया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड।
तो इसके अंदर अगर देखोगे तो ये है ट्राइएटॉमिक, लेकिन ये लीनियर है, तो ये कहीं ना कहीं डायटोमिक के जैसा ही इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा। ठीक, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे मोनोएटॉमिक के सिचुएशन की। तो मोनोएटॉमिक का सिचुएशन अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं, सॉरी, हाँ, मोनोएटॉमिक का अगर आप सिचुएशन देखोगे तो कहीं ना कहीं ये उसका एक, अ, अ, डायग्राम हमने किया है। तो इसके अंदर, अ, जो, अ, ट्रांसलेशन Kinetic Energy है तो सारे डायरेक्शन की वजह से एक Kinetic Energy वो पजेस करेगा, वो रखेगा। ठीक है, वी एक्स का तो half M V X square, half M V Y square, half M V Z square. लेकिन अगर हम रोटेशनल की बात करें जिसका formula half I omega square होता है, तो इसमें आई, ये समझने वाली बात है, बड़े ध्यान से सुनना, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो हो जाएगा जीरो। कितना हो जाएगा? जीरो, मतलब सुनना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, अभी जीरो कैसे होगा? तो आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला पढ़ा है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला एम आर स्क्वायर होता है। अगर ये नहीं पढ़ा है तो रोटेशनल डायनामिक्स का जो लेक्चर है उसको जाके देखो। ठीक है, तो ये कैसे होता है? Half, uh, sorry, M R square ये तब होता है जब यहाँ पर एक्सिस है और ये एक्सिस से आर दूरी पर आपका पार्टिकल रखा हुआ है, एम पार्टिकल। ठीक है, अच्छा, अभी इस तरीके से ऐसा मूव करेगा तो फिर हम कह सकते हैं इसका moment of inertia M R square हो गया। ठीक, अब उसके बाद जो है, अ, अगर ये मान के चलो कि ये दूरी, अ, जो भी है उसके हिसाब से ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया है, लेकिन अगर मान के चलो मास हमारा यही है तो इसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा? इसके लिए moment of inertia M R square में आर की वैल्यू आप जीरो पुट करोगे क्योंकि उसी एक्सिस से पास कर रहा है, तो उस एक्सिस से दूरी जो कि आर है, दूरी है ही नहीं ना, आर कितना है जीरो, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो गया जीरो। यही सेम केस हो रहा है इसके साथ। अब चूंकि एक्सिस यहाँ पे ऐसा है एक्स फिर वाई फिर जेड, अब देखा जाए तो इसी एक्सिस के ऊपर है ये, जब इसी एक्सिस के ऊपर है तो moment of inertia of that particle will be what, will be zero. So hence the, uh, the, uh, kinetic energy due to the rotational motion will be zero in this particular case. Hence there are these three velocity by which there is some kinetic energy, और ये वेलोसिटी की वजह से vel-, uh, kinetic energy नहीं है, तो बस यही तीन वो कारण है, यही वो तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम इसके अंदर होने वाला है। आई बात समझ में? तो कहीं ना कहीं इसका ट्रांसलेशनल वाला है और रोटेशनल वाला कितना है, जीरो है, इसी वजह से इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो गया थ्री। ये याद रखना है, एकदम से गांठ बांध लो दिमाग में कि थ्री होता है इसका मोनोएटॉमिक का। मोनोएटॉमिक एग्जाम्पल क्या होगा? इनर्ट गैसेस मोनोएटॉमिक एग्जाम्पल होते हैं, जैसे कि हीलियम, नियॉन, आर्गन वगैरह वगैरह। ठीक है, समझ आ गई बात बढ़िया से? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब देखते हैं, अब इसके अंदर नेक्स्ट आता है डाई एटॉमिक। डाई एटॉमिक के अंदर क्या होगा? डाई एटॉमिक के अंदर, अ, दो मॉलिक्यूल्स हैं, है ना, तो दो मॉलिक्यूल्स में क्या होगा? फिर से वही बात, मान के चलो कि हमने ये एक्स वाई जेड ऐसा एक्सिस बनाया है और किसी भी, अ, फिलहाल हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं ना, तो अगर आप जैसे ये, ये डंबल हमने यहाँ पे एक बॉल एक यहाँ पे रखा, तो हमारा एक्स एक्सिस इसके अलोंग अगर ये पड़ा हुआ है ऐसा, ठीक है, एक्स एक्सिस, तो उसमें क्या होगा, इसमें एक्स एक्सिस के अबाउट अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे तो जीरो आएगा, क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस पे ये पड़ा हुआ है। लेकिन वाई के अबाउट या जेड के अबाउट, मान के चलो जेड एक्सिस हमारा यहाँ है, है ना, जेड एक्सिस हमारा कैसा है, ऐसा, तो इसके अबाउट अगर ये हमारा है मास, तो इस तरीके से चक्कर काट रहा है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो होगा क्या? नहीं होगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो नहीं होगा। इसका मतलब एक्स को छोड़ करके अगर देखा जाए तो वाई एक्सिस के अबाउट और जेड एक्सिस के about moment of inertia zero नहीं है। इसका मतलब इसके अंदर एक वाला पार्ट तो जीरो हो जाएगा, है ना, ये वाला, ठीक है, ये वाला जो है वो क्या होगा, वो तो जीरो हो जाएगा, है ना, लेकिन बाकी जो है वो उसकी वजह से जीरो नहीं होगा। इसका मतलब ट्रांसलेशन के तीन और रोटेशनल के दो, टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम जो हो गया डायटोमिक में वो कितना हो गया, पांच। कितना हो गया, पांच। ओके, तो ये पांच आपको याद रखना है। सिमिलरली अगर हम आगे बढ़ते हैं, ट्राइएटॉमिक एटम की अगर हम बात करें, है ना, और उसके अंदर अगर ये लीनियर है तो अगेन इसका पांच हो जाएगा। अगर नॉन लीनियर है तो इसमें कोई भी ऐसा नहीं है आ, आपका आ, ऐसा एक्सिस जिसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो होगा, तो उस केस में ये छह डिग्री ऑफ फ्रीडम होंगे। इसमें V X V Y V Z और omega X omega Y omega Z होने वाला है। ट्राइएटॉमिक के अंदर क्यों नहीं होगा? क्योंकि जब भी आप करोगे, जैसे मान के चलो एक पार्टिकल यहाँ, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, तो कोई सा भी एक्सिस अगर आप ले लेते हो, मान के चलो ये एक्स है, फिर ये इसके परपेंडिकुलर वाई, फिर ये जेड, तो फिर आप देखो जब एक्स के अबाउट ले रहे हैं तो ये बच गया, ये दोनों तो ठीक है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो हो गया। जब वाई ले रहे हैं, मान के चलो ऐसा है, तो फिर ये दोनों हो गया, ये बच गया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये दोनों एक्सिस पे आए, बाकी तीसरा नहीं आया। तो हमेशा ऐसा हुआ कि एक ना एक बच ही जाएगा जो कि एक्सिस पे नहीं आए, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कुछ ना कुछ आएगा ही। मतलब ओवरऑल मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी भी एक्सिस के अबाउट जो है वो जीरो नहीं होने वाला है, सबकी आ, सारे एक्सिस के अबाउट कुछ ना कुछ वैल्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया की रहेगी। इस वजह से ओमेगा एक्स भी सिग्निफिकेंट है, ओमेगा वाई और ओमेगा जेड भी सिग्निफिकेंट है। तो इसका मतलब तीन ट्रांसलेशनल के और तीन रोटेशनल के, मतलब कितने छह डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गए। Maximum degree of freedom translation और रोटेशनल मोशन की वजह से छह हो सकते हैं। एक और फैक्टर आता है जिसको बोलते हैं वाइब्रेशनल एनर्जी। वाइब्रेशनल एनर्जी की वजह से भी कुछ ना कुछ होता है, तो वो हम थोड़ा इस टेबल में देख लेते हैं। तो हमने डिग्री ऑफ फ्रीडम का एक चार्ट बनाया है, है ना। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम में जैसे कि मोनोटोमिक, तो इसमें एट रूम टेम्परेचर थ्री, अगर सत्तर केल्विन से नीचे टेम्परेचर है तो ऑब्वियसली थ्री ही रहने वाला है ट्रांसलेशन की वजह से। और जब हम देखें, देखा जाए तो सत्तर केल्विन से नीचे रोटेशनल का कोई रोल नहीं आता है, उसके अंदर बस ट्रांसलेशनल मोशन होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। डायटोमिक जिसके अंदर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जिसका एग्जाम्पल है, तो इसके अंदर रूम टेम्परेचर पे कितना हो गया, तीन ट्रांसलेशनल प्लस दो रोटेशनल, कितना हो गया पांच, और इसके अंदर ये भी तीन, आ, मतलब कौन सा सत्तर केल्विन से नीचे, और पाँच हज़ार केल्विन से ऊपर इसमें ट्रांसलेशनल होता है, पर ऑब्वियसली रोटेशनल नहीं होगा, है ना, और वाइब्रेशनल भी नहीं होगा, वाइब्रेशनल भी इसके अंदर नहीं होगा। लेकिन जब पाँच हज़ार केल्विन से ऊपर है तो डायटोमिक के अंदर दो वाइब्रेशनल ऐड होता है, तो दो वाइब्रेशनल हर जगह पे ऐड होगा, है ना। तो जो पाँच था वो कितना हो गया जुड़ करके सात, जो यहाँ पे ट्राइएटॉमिक लीनियर था पाँच, वो भी कितना हो गया सेवन, जो ट्राइएटॉमिक नॉन लीनियर है जहाँ जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम छः था उसका हो गया आठ, जो पॉलीएटॉमिक है मतलब उनको सब छोड़ करके, जैसे एन एच थ्री गैस उसके अंदर कितना है, अमोनिया गैस है और उसके अंदर चार एटॉमिक है, तो उसको ट्राइएटॉमिक तो कहोगे नहीं है, तो वो पॉलीएटॉमिक के अंदर जाएगा जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम छः है इन जनरल, और अगर ज़्यादा टेम्परेचर है तो दो वाइब्रेशनल भी होगा, तो आठ हो गया। बात समझ में आई है? इंपॉर्टेंट आपका यही है, है ना, कौन सा, ये वाला, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी दिमाग में रखो, काम आ सकता है सीईटी में आपके। ओके, आगे बढ़े हम। अब हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पे और पहुंचते हैं मैक्सवेल इक्विपार्टीशन लॉ, जिसका हमें इंतजार था, है ना। मैक्सवेल इक्विपार्टीशन लॉ आपको कुछ ना कुछ नई चीज सिखाएगा, है ना, वो हम समझने की कोशिश करते हैं। मैक्सवेल इक्विपार्टीशन लॉ में क्या होता है, जो हमने पढ़ा है एनर्जी निकालने का फॉर्मूला, जो कि हमने पढ़ा है, आपको याद होगा, एनर्जी जो है वो पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी का समेशन है, जिसके अंदर बताया गया कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो होता है तो वो काइनेटिक एनर्जी के ही बराबर एनर्जी हो जाएगी। और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हमने कल पढ़ा three by two P V, है ना, या फिर हमने पढ़ लिया half into total mass into V R M S का होल स्क्वायर, है ना, या फिर हमने पढ़ लिया three by two into N R T, हमने कल ये फॉर्मूला पढ़ा था। ओके, अच्छा, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो भी हम पढ़ रहे हैं या जो भी हमने किया है वो कहीं ना कहीं एन नंबर ऑफ मोल्स के लिए है या एन पार्टिकल्स के लिए है, या फिर हम कहें एक और specifically N number of moles हो या एन पार्टिकल हो, ये जो भी है ये मोनोएटॉमिक के लिए है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में डेरिवेशन के वक्त पे हमने मोनोएटॉमिक गैस ही तो उठाया था, मोनोएटॉमिक पार्टिकल लिया था, एक सिंगल पार्टिकल एक बॉल के जैसा हमने एक एग्जांपल लिया था, उसके अंदर कोई भी डायटोमिक या ट्रायटोमिक का एग्जांपल नहीं लिया। लेकिन मैक्सवेल ने कुछ पैटर्न को सेट किया, पैटर्न कुछ तो देखा, वो पैटर्न क्या था वो हम समझने की कोशिश करते हैं। वो पैटर्न हमारा था, वो हमारा पैटर्न जो था वो था मोनोएटॉमिक गैस के अंदर कुछ चीज़ों का ऑर्डर देखना। हमने जो फाइनल फॉर्मूला लिखा आपको three by two N R T जो कि यहाँ पर है, तो उन्होंने ऐसा बताया कि यहाँ पर थोड़ा सा इसको और मॉडिफिकेशन किया और कुछ चीज़ों को इन्होंने समझा। Three by two N R T को हमने एन को लिख दिया एन अपॉन एन ए, है ना, कैपिटल एन है नंबर ऑफ पार्टिकल्स और एन ए है एवोगाड्रो नंबर। अब R upon N A is nothing but K and K is Boltzmann constant. तो यहाँ पर एन के टी ये हमारा काइनेटिक एनर्जी हो गया, किसके लिए, एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स के लिए जो कि उस डब्बे में या उस हम कह सकते हैं कंटेनर में है, है ना, वो गैस है। और वो कौन सा गैस है, मोनोएटॉमिक गैस है, क्योंकि हमने उसी से स्टार्ट किया था। उसके बाद उन्होंने एक चीज देखा कि three by two N K T आया है ये एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए, मॉलिक्यूल के लिए। लेकिन अगर हम देखें, अगर हमसे पूछा जाए कि फॉर वन पार्टिकल या वन मॉलिक्यूल के लिए कितना हो जाएगा, दैट विल बी एन के लिए अगर एन के टी है तो सिंगल के लिए ऑब्वियसली three by two K T हो जाएगा। आ रही बात समझ में? तो फिर इसको तीन पार्ट में उन्होंने ब्रेक किया, half K T, half K T and half K T. Okay, तो उन्होंने क्या किया, थ्री बाई टू के टी को तीन टुकड़ों में बांटा, half K T, half K T and half K T, and each one of division will be responsible for energy for a single degree of freedom. वो उन्होंने सोचा और समझा, क्योंकि अगर देखा जाए तो मोनोएटॉमिक के अंदर हमने पढ़ा था कि डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, तीन के बराबर। तो उन्होंने सोचा ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा ही हुआ है कि each degree of freedom is responsible for this fraction, मतलब हाफ के टी पहले के लिए, हाफ के टी दूसरे डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए और हाफ के टी तीसरे डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए। इसका मतलब उनको सारी चीजें क्लियर हो गई कि अगर पांच डिग्री ऑफ फ्रीडम होता तो फाइव इंटू हाफ के टी होता। तो यहाँ इन्होंने इसकी वजह से इन्होंने जनरलाइज स्टेटमेंट एक निकाला। वो जनरलाइज स्टेटमेंट क्या था वो जरा हम आगे समझते हैं, ठीक है। अभी इसके अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है जो कि मैं यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ। According to Maxwell equipartition law each degree of freedom of an ideal gas is responsible for half K T, ये मैंने अभी अभी बोला था, of kinetic energy where K equals to Boltzmann constant. Understood? So if you see, if suppose if you have gas and uh, it has F degree of freedom, कितना डिग्री ऑफ फ्रीडम उसके पास है, F degree of freedom. So the kinetic energy for one molecule will be F by 2 kT, क्योंकि एक के लिए हाफ के टी था तो F degree of freedom है तो F into half K T हो जाएगा, that means F by 2 into K T. Understood? अभी अगर n number of particles हैं जो कि ऑलरेडी थे उसके अंदर, है ना, तो फिर क्या हो जाएगा, F by two into N K T हो जाएगा। अगेन K को हम R by N A लिखेंगे, तो R by N A लिखा तो फिर N upon N A again small n होता हो जाता है, तो F by two into N R T हमारा ये फॉर्मूला हो जाता है kinetic energy of the gas for n moles. आई बस समझ में, n moles के लिए क्या हो जाएगा हमारा F by two N R T. और कहीं ना कहीं यही जो एनर्जी है आगे चल के हमें इंटरनल uh, एनर्जी के फॉर्म में हम जानेंगे, तो इसी चीज को हमने क्या लिख दिया, internal energy that is F by two N R T, जो कि अगले चैप्टर थर्मोडायनेमिक्स में आने वाला है। ठीक है, यहाँ तक ओके।
चलो हो गया, तो यहाँ तक हमारा फिनिश हो गया है, ये खत्म हो गया ये चैप्टर, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग जो है Kinetic Theory of Gases खत्म होने के बाद अब हम रेडिएशन की तरफ रुख करेंगे। ओके, तो चलो कुछ देख लेते हैं कि क्या-क्या आया हुआ है हमारे पास, ठीक। तो अभी इसके अंदर, सॉरी, अब इसके अंदर आप देखोगे तो ये हमारा फिनिश हो गया है, ठीक है। अभी रूट मीन स्क्वायर भी हमारा हो चुका है अभी, और ये भी हमारा हो गया है। अब आता है नंबर रेडिएशन का। रेडिएशन के अंदर कुछ टॉपिक्स हैं जो कि आपको समझना पड़ेगा कि क्या-क्या है इसमें आने वाला। तो सबसे पहले है यहाँ पे परफेक्ट ब्लैक बॉडी, मतलब इसके अंदर अगर आप देखोगे तो ब्लैक बॉडी के बारे में, फेरीज ब्लैक बॉडी के बारे में पूछा गया है। उसके बाद और क्या-क्या है, उसके बाद और है आपका फेरीज ब्लैक बॉडी फिर से पूछा है मार्च 2013 में, ठीक है। तो ये चीज़ आप देखते रहो। उसके बाद इमिशन ऑफ हीट रेडिएशन, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें पूछी हैं, इसके अंदर पूछा है इमिसिव पावर क्या है और कोफिशिएंट ऑफ इमिशन क्या है, इमिसिव पावर क्या है और कोफिशिएंट ऑफ इमिशन क्या है। उसके बाद पूछा है आपसे कि Kirchhoff's law of heat radiation क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, Kirchhoff's law of heat radiation क्या है। उसके बाद हमसे पूछा है, उसके बाद हमसे पूछा है कि यहाँ पर आप जो है प्रूव करिए किरचॉफ्स लॉ अगेन जुलाई 2019 में, है ना, ये चीज़ है। उसके बाद हमसे पूछा है spectral distribution of black body. Spectral distribution जो है वो विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ होता है। विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ का नाम आगे अलग-अलग साल में अलग-अलग नाम से पूछता है, है ना। अक्टूबर 2013 में पूछा था explain black body radiation spectrum in terms of wavelength, ठीक है। उसके बाद देखो मार्च 2014, 15 और 20 में पूछा है so graphical representation of energy distribution for perfectly black body, ठीक है। उसके बाद पूछा है स्टेट विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ, तो ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है या फिर स्टैंडर्ड टर्म है, विंस डिस्प्लेसमेंट लॉ इसका नाम है। उसके बाद पूछा है explain energy distribution spectrum for black body radiation, तो ये सबका आंसर एक ही है। ओके, तो इतनी चीजें अभी हम करने वाले हैं एक एक करके, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो अब हम मूव करेंगे रेडिएशन की तरफ। रेडिएशन वैसे तो देखा जाए तो रेडिएशन एक मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है, है ना, आ, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारे लिए अलग चैप्टर है और सीबीएसई में ये हीट ट्रांसफर के नाम से एक चैप्टर है जिसके अंदर है, लेकिन हम स्टेट बोर्ड चूंकि पढ़ रहे हैं तो हम ऑब्वियसली उसकी बात करेंगे। तो रेडिएशन में क्या-क्या है वो हम जरा समझने की कोशिश करते हैं, है ना, कुछ कुछ चीज़ों को पढ़ते हैं। तो radiation is a third mode of heat transfer apart from conduction and convection, where there is no requirement of medium, the energy gets transferred from one body to another body in the form of electromagnetic waves.
आई बात समझ में? तो रेडिएशन क्या है, एक तरीके का मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है। दूसरे और दो मोड होते हैं, कौन कौन से? एक मोड होता है कंडक्शन और दूसरा होता है कन्वेक्शन। कंडक्शन में क्या होगा, कंडक्शन के अंदर एक मान के चलो कि आपका रॉड है, है ना, और रॉड में अगर आपने यहाँ पर, आ, यहाँ पर आप एनर्जी दे रहे हो इसको, और यहाँ का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है और यहाँ का 20 डिग्री सेल्सियस है, that means the energy will be transferred from higher temperature to lower temperature. तो हायर टेम्परेचर से अगर लोअर टेम्परेचर की तरफ एनर्जी जाता है तो इसको हम कंडक्शन कहते हैं। ये जनरली सॉलिड में होता है। जब अगर मान के चलो कि यहाँ पर कुछ भी हमारे पास गर्म चीज़ रखी है, है ना, और उसके अंदर यहाँ पे आ, क्या हुआ कि एयर है, है ना, और एयर कोल्ड है, ठंडी एयर है, अभी क्या होगा, यहाँ पर ये जाएगा और ये इसके साथ जो है टच होगा और टच होने के बाद ये गर्म होके कहीं यहाँ निकल जाएगा। तो यहाँ भी जो इंसान बैठा हुआ है उसको भी गर्मी का एहसास होगा। तो हम कह सकते हैं कि ऐसा मोड था जो कि बिना टच करे हुआ इस बॉडी के, तो ये असल में एयर जो था या मीडियम मॉलिक्यूल था उसकी वजह से हुआ है। तो ये वाले पार्ट को हम कन्वेक्शन कहते हैं। कंडक्शन हो गया, कन्वेक्शन हो गया, और ये चीज़ क्या है, रेडिएशन, जिसके बारे में अभी भी हमने पढ़ा, जिसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वजह से होता है, इसमें कोई टच करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम इसके अंदर अगर देखें तो हमने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करी। जैसे हमारे पास एक आयरन यहाँ पे रॉड कह लो या फिर कुछ मेटल का ब्लॉक है, जिसको स्टार्टिंग में अगर हमने देखा तो इसका कलर असल में ग्रे रहता है। जैसे जैसे हम इसको हीट अप करते हैं ये रेड में कन्वर्ट होता है, फिर येलो या फिर वाइट हो सकता है। ओके, तो ये सब चूंकि विजिबल रीजन के अंदर आता है तो हमको दिखता है, है ना। तो ये ये सब क्या है, एक तरीके का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही तो है। क्या है ये, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही तो है, ठीक। अच्छा, अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की एक सीरीज है जो कि हमको याद रहना चाहिए। तो कौन से वेव को रेडिएट करता है या एनर्जी इमिट करता है, वो है रेडियो वेव, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड। फिर उसके बाद विबग्योर का नंबर आता है V I B G Y O R, उसके बाद ultraviolet, x-ray and gamma ray, ठीक। अच्छा, उसके बाद जब हम यहाँ पे लेफ्ट से राइट मूव करते हैं तो फिर क्या होता है, तो कुछ कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है कि जो लैम्डा है जिसको हम वेवलेंथ कहते हैं वो डिक्रीज होगा, है ना, और जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज होगा, और जो एनर्जी है वो भी इंक्रीज होगा, ठीक है। ये हमने जो है सीखा है पहले, ओके। अब इसके बाद जो है इसके अंदर स्पीड ऑफ लाइट है ना, या स्पीड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, वो है three into ten to eight metre per second. इसके अंदर जो एसोसिएटेड इक्वेशन है जिसके अंदर वेलोसिटी ऑफ लाइट, फ्रीक्वेंसी और लैम्डा जिसको वेवलेंथ कहते हैं वो कैसे डिनोट होता है, तो वो इस इक्वेशन से रिलेट होता है v equals to F lambda, जिसके अंदर v speed of light है, f frequency है और लैम्डा क्या है हमारा वेवलेंथ है। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के लिए जो v है वो कांस्टेंट होता है।
V या स्पीड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ये डिपेंड करता है मीडियम पे। किस पे डिपेंड करेगा? ये हमें मीडियम पे डिपेंड करेगा। जो ये मीडियम पे डिपेंड करेगा, लेकिन मान के चलो कि मीडियम कांस्टेंट है, इसी मीडियम में वो लाइट मूव कर रही है, ट्रैवल कर रही है, है ना, तो ये v कांस्टेंट हो गया। उसके हिसाब से v और सॉरी f और लैम्डा का प्रोडक्ट जो है वो कांस्टेंट होगा। That means f is proportional to one by lambda या lambda is proportional to one by f, हम देख सकते हैं। दैट मीन्स अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो लैम्डा डिक्रीज होना पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी अगर घटाएंगे तो लैम्डा इंक्रीज हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम समझ सकते हैं। इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो लेफ्ट से राइट जाने पे लैम्डा डिक्रीज होता है और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होता है। क्लियर है यहाँ तक? ओके, चलो अब अगर हम आगे देखेंगे तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो हम जरा समझने की कोशिश करते हैं, है ना। ओके, ठीक है, तो आ, यहाँ पर है सबसे पहले प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज हम सीखते हैं, है ना। वैसे ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा सीख लेते हैं। प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज में क्या है कि इसके अंदर तीन बॉडी रखी हुई है हमारे सामने, है ना। अब तीनों बॉडी के अंदर साइमल्टेनियसली रेडिएशन में यही सिखाया जाता है कि कोई भी बॉडी जब भी जीरो केल्विन से ऊपर अगर हो तो उसके अंदर कुछ ना कुछ एनर्जी का रेडिएशन होगा। रेडिएशन करने का मतलब एनर्जी का इमिशन होगा, है ना। वहाँ पे गर्म आपको लग सकता है, ठीक है। लेकिन जो है अगर देखा जाए तो साइमल्टेनियसली इमिशन तो होता ही है, एब्जॉर्प्शन भी होता है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन क्यों होता है? क्योंकि एब्जॉर्प्शन के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। तो कोई भी बॉडी अगर रखी है तो कुछ ना कुछ एनर्जी का फॉल उसके अंदर हमेशा होता रहता है। और ये जो एनर्जी का फॉल हो रहा है वो तीन अलग अलग चीज़ों में डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। लेकिन फिलहाल ये मान के चलो कि यहाँ पर एक्सचेंज का एक प्रोसेस होता है, मतलब साथ साथ एनर्जी आती भी है और उससे एनर्जी निकलती भी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखो जो हमने ई आर और ई ए दो सिंबल यूज किए हैं, तो ई आर का मतलब है D Q by D T, है ना, मतलब एनर्जी ट्रांसफर, और ये रेडिएशन है, मतलब इमिशन हो रहा है। दूसरा है ई ए, ई ए का मतलब है D Q by D T A, मतलब एनर्जी ट्रांसफर, और ये ए लिखा है मतलब एब्जॉर्ब हो रहा है, एनर्जी उसको मिल रही है और ये एनर्जी उससे निकल रही है। क्लियर है यहाँ तक? ओके। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि तीन जो बॉडी है आपकी, तो पहले केस में क्या हो रहा है, एनर्जी रेडिएशन कम है और एब्जॉर्प्शन ज़्यादा है, मतलब एनर्जी ये ज़्यादा ले रही है पर एनर्जी छोड़ता कम है। मतलब ऐसा पकड़ के चलो कि 50 जूल ये एनर्जी अगर ले रहा है अंदर, तो फिर ये जो रिलीज कर रहा है वो 30 जूल ही रिलीज कर रहा है। इसका मतलब क्या होगा, ओवरऑल ये बॉडी जो है वो गर्म हो जाएगी, है ना। तो ये कब पॉसिबल है, है ना, एनर्जी जो कोई एब्जॉर्ब ज़्यादा कर रहा है और छोड़ कम रहा है, इसका मतलब क्या है, इस बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है कि कम है, इस बॉडी का टेम्परेचर कम होगा, है ना, तो तभी धीरे धीरे गर्म हो जा रहा है। तो तब पॉसिबल है जब बॉडी का टेम्परेचर कम है। सपोज करो सराउंडिंग का टेम्परेचर 30 डिग्री है और जो यहाँ का टेम्परेचर है इस बॉडी का वो कैसा है, 10 डिग्री, तो फिर ये पॉसिबल है।
मान के चलो कि सराउंडिंग का टेम्परेचर 30 है और इस बॉडी का भी कितना है, 30 ही है, तो फिर ये दोनों चीज़ें बराबर होंगी, जितना ये एनर्जी छोड़ेगा उतना ही एब्जॉर्ब भी करेगा, है ना। तो फिर कुछ इस तरीके से ये पॉसिबल है। यहाँ केस में आप देख सकते हो कि जब बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा हो, जैसे कि मान के चलो कि तुमने खाना पकाया और तवा को यहाँ पे रख दिया गर्म, तो वो क्या होगा, वो गर्म दिखता है हमको, गर्म लगता है। वो क्यों लगता है? क्योंकि वो एनर्जी वो छोड़ ज़्यादा रहा है और एब्जॉर्ब कम कर रहा है, उसको धीरे धीरे ठंडा होना है, ठीक है। तो यहाँ पर एनर्जी अगर कोई छोड़ ज़्यादा रहा है और एब्जॉर्ब कम कर रहा है तो इसका मतलब धीरे धीरे कूल हो जाएगा, और तब पॉसिबल है कब, जब टेम्परेचर उसका हाई हो सराउंडिंग के टेम्परेचर से। आई बात समझ में? इसको हम प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज के नाम से जानते हैं, ठीक है, ओके। अब उसके बाद यही सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी हैं। हम यहाँ पे टाइप्स ऑफ बॉडी सीखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। टाइप्स ऑफ बॉडी के अंदर क्या क्या है, तो जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आपने एनर्जी इंसिडेंट करवाया Q, और QI बोलते हैं स्पेसिफिकली, QI का मतलब इंसिडेंट एनर्जी पर सेकेंड। उसके बाद जो भी एनर्जी इंसिडेंट करेगी उसके जीवन में तीन चीजें हो सकती हैं उसकी किस्मत में। उसकी किस्मत में पहला है कि एनर्जी रेडिएट करना, मतलब एनर्जी को रिलीज करना, छोड़ना ना, जो एनर्जी वो लेगा उसको, सॉरी रेडिएट नहीं रिफ्लेक्ट बोलते हैं, सॉरी, है ना। जो एनर्जी उनसे इंसिडेंट हुआ वो क्या होगा, रिफ्लेक्शन में जाएगा। या फिर उसकी किस्मत में हो सकता है कि वो एब्जॉर्ब कर ले, कुछ एनर्जी वो रख ले, तो उसको क्या बोलेंगे, एब्जॉर्ब एनर्जी। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एनर्जी वो वो ट्रांसमिट कर दे, मतलब इससे होकर के इधर निकल जाए, बाहर निकल जाए। तो इसकी किस्मत में तीन चीजें हो सकती हैं। अब असल में एनर्जी कंजर्वेशन को अगर हम फॉलो करें तो यहाँ से हमको ये समझ में आएगा, जो इंसिडेंट एनर्जी है वो तीन टुकड़ों में बटेगा, रेडिएटेड एनर्जी, एब्जॉर्ब एनर्जी और ट्रांसमिटेड एनर्जी। आई बात समझ में? अब उसके बाद अगर हम देखेंगे तो इनका जो रेशियो है, है ना, जैसे हमने क्यू आई से डिवाइड कर दिया, हम चाहते हैं कि कितना फ्रैक्शन या कितना पार्ट उसने एब्जॉर्ब किया, ट्रांसमिट किया, और आ, उसके बाद एक तीसरा बच गया, आ, उसने ट्रांसमिट, एब्जॉर्ब और रिफ्लेक्ट किया, तो इसमें हम रेशियो निकाल सकते हैं। तो हमने सब में क्यू आई से डिवाइड कर दिया। Q I upon Q I अगर आप देखेंगे तो वन हो जाता है। Q R upon Q I का मतलब है कि उसने विथ रिस्पेक्ट टू टोटल, है ना, उसने कितना रिफ्लेक्ट किया है, तो उसको हम स्मॉल are से रिप्रेजेंट करेंगे। Q A upon Q I जिसको हम स्मॉल ए से रिप्रेजेंट करेंगे। Q T upon Q I जिसको हम टी से रिप्रेजेंट करेंगे। इन सब का अलग अलग नाम होगा। इसके दो पॉपुलर नेम है, है ना, या हम कह सकते हैं तीन, जो अलग अलग बुक्स में आपको देखने को मिलते हैं। तो मान के चलो हमारे हिसाब से अगर बात करेंगे तो Q R upon Q I जिसको आर कहते हैं उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिविटी या तो रिफ्लेक्टिव पावर या कोफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन, ऐसा भी बोलते हैं। ओके, तो फिर ऐसा होता है, मतलब कितना पार्ट उसने रिफ्लेक्ट किया। फॉर एग्जांपल ये पॉइंट सेवन है तो इसका मतलब सत्तर परसेंट उसने एनर्जी रिफ्लेक्ट कर दी है सौ जूल में, या सौ जूल में सत्तर जूल उसने रिफ्लेक्ट कर दिया है।
Q A upon Q I जो है वो ए है, जिसको हम एब्जॉर्प्टिविटी या एब्जॉर्प्टिव पावर कहेंगे। इसका मीनिंग है कि वो कितना पार्ट उसने एब्जॉर्ब किया, कितना पार्ट उसने एनर्जी रखी है। थर्ड है हमारा Q T upon Q I, जिसको हम स्मॉल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको हम ट्रांसमिटिविटी या ट्रांसमिटिव पावर या कोफिशिएंट ऑफ ट्रांसमिशन कहेंगे, है ना। तो ये भी उससे पता चलता है। अब इसके ऊपर कैटेगराइजेशन ऑफ हम टाइप्स ऑफ बॉडी कर सकते हैं, कैटेगराइजेशन ऑफ बॉडी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आर बराबर वन है, मतलब उसने क्या किया, सारा का सारा बॉडी, सारा का सारा एनर्जी उसने रिफ्लेक्ट कर दिया। तुमने सौ जूल दिया ना, तो उसने सौ जूल रखा नहीं, पूरा का पूरा सौ जूल उसने वापस भेज दिया, है ना। तो ये किसके साथ होगा, अगर ऐसा कोई करता है उसको हम व्हाइट बॉडी कहते हैं, एकदम से चमकने वाला है ना, व्हाइट बॉडी, व्हाइट कलर का उजला सफेद, ठीक है, ऐसा। तो उस केस में जो कि हमने R plus A plus T बराबर वन पढ़ा था, तो उस केस में क्या हो जाता है, जो कि वन होता है। अब यही वन हो गया, इसका मतलब ए और टी क्या है, जीरो है, यानी ये एब्जॉर्ब भी कुछ नहीं करेगा और ट्रांसमिट करने का तो सवाल ही नहीं है, है ना। सेकेंड है अगर ए वन हो जाए, ए वन मतलब सारा का सारा उसने एब्जॉर्ब कर लिया, सौ जूल एनर्जी दिया, सौ जूल उसने अपने पास रख लिया, उसको हम अगर इसको व्हाइट बोला है तो इसको क्या बोलेंगे, ब्लैक बॉडी। उस केस में ट्रांसमिटिविटी और रिफ्लेक्टिविटी दोनों जीरो हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड, टी बराबर वन। टी बराबर वन जब होगा इसका मतलब वो कैसा हो जाएगा, ट्रांसमिटिविटी वन है, मतलब जो पार्ट उसको एनर्जी दी गई वो सारा का सारा उसने भेज दिया, किसी और को ट्रांसमिट कर दिया, है ना, जिसको हम बोलते हैं ट्रांसपेरेंट बॉडी। जैसे कि कांच होता है, पर परफेक्ट नहीं होता, पर ऑलमोस्ट हो जाता है। आई बात समझ में, वो एनर्जी ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसमिट कर देता है, ठीक है। अब एक और होता है फोर्थ नंबर, जिसको हम लोग ग्रे बॉडी कहते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, ग्रे बॉडी। ग्रे बॉडी में क्या होगा, इनके बीच की चीज या ओपेक बॉडी कहते हैं। तो इसके अंदर क्या हो जाता है, ट्रांसमिटिविटी जीरो हो जाएगा, मतलब कुछ भी ट्रांसमिट नहीं करेगा, है ना। तो क्या क्या बच गया, A plus R plus T बराबर वन था। जब ये पार्ट जीरो हो गया तो ए और आर का समेशन वन हो गया। इसका मतलब क्या हो गया मेरे भाई, इसका मतलब ये हो गया कि मान के चलो कि एब्जॉर्प्शन पॉइंट सेवन है तो रिफ्लेक्शन को पॉइंट थ्री होना पड़ेगा, तभी जुड़ के वन होगा। मतलब उसने एब्जॉर्ब सत्तर परसेंट कर लिया या, या सत्तर जूल कर लिया है सौ में से, तो तीस उसको रिफ्लेक्ट किया होगा उसने। अगर मान के चलो कि ये दस परसेंट उसने एब्जॉर्ब किया होगा, दस जूल, है ना, तो उसको नाइन्टी जूल इसने रिफ्लेक्ट कर दिया होगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं for an opaque body if it it is a good absorber, जो कि यहाँ पे दिख रहा है, so hence it will be bad reflector. यहाँ पे हम दूसरे लैंग्वेज में कह सकते हैं if it is a bad absorber so it will be a good reflector. यार एब्जॉर्ब उसने कम किया तो ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट ज्यादा किया होगा, क्योंकि उसका ओवरऑल समेशन वन होने वाला है, ठीक है। आई बात समझ में, ये हमने परसेंटेज में बात करी है, क्लियर है।
तो इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। अब आगे एक टर्म आता है हमारे पास, आइडियल ब्लैक बॉडी। क्या टर्म आता है? आइडियल ब्लैक बॉडी। पढ़े आगे, चलिए। तो यही ब्लैक बॉडी के बारे में पूछा गया था आपसे। तो इसके अंदर अगर आप देखोगे तो क्या क्या टर्म है, जैसे हमने पढ़ा सारी एनर्जी अगर उसने एब्जॉर्ब कर ली हो तो उसको ब्लैक बॉडी कहते हैं, आइडियल ब्लैक बॉडी कह सकते हैं। तो if a body absorbs all the incident energy of all wavelength, है ना, कंप्लीटली, तो क्या बोला हमने कि अगर उसने सारा एनर्जी को इंसिडेंट जो भी हुआ है वो रख ले, है ना, तो उसको क्या बोलेंगे हम, उसको हम ब्लैक बॉडी कहते हैं। सारे वेवलेंथ का मीनिंग क्या है कि जीरो से लेके इन्फिनाइट तक, है ना, तो ऐसा वेवलेंथ होता है। हमने पढ़ा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में सीरीज में बहुत सारे अलग अलग वेवलेंथ वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। Okay, so it is called perfectly black body, ideal black body. Okay, अच्छा, अब जो है इसमें अगर देखा जाए, black body does not mean that color of body is black. Okay, color of any body uh, is decided on the basis of reflection. Color कैसे डिसाइड होता है? रिफ्लेक्शन के बेसिस पे। मान के चलो मेरे को uh, ये वाला रेड दिख रहा है ना, क्या दिख रहा है ये? रेड। इसका मतलब ये है कि ये जो है रेड को इसने रिफ्लेक्ट किया है, बाकी सारे कलर्स इसने एब्जॉर्ब किए हैं। मुझे अगर कुछ ब्लैक दिखता है, ये ब्लैक दिख रहा है, इसका मीनिंग क्या है कि इसने कुछ भी रिफ्लेक्शन नहीं किया। ये व्हाइट दिख रहा है मतलब इसने सारे कलर्स को रिफ्लेक्ट कर दिया है, तो मिक्सचर उसका क्या हो गया, उसका व्हाइट हो गया है। तो सिमिलरली कलर कैसे दिखता है, वो रिफ्लेक्शन की वजह से दिखता है, तो कलर उसकी वजह से दिखता है ना। आ, उसके बाद एक और चीज है, reflection of any colour belongs to the visible region. आई बात समझ में। अभी आइडियल ब्लैक बॉडी का एग्जाम्पल भी होता है जो कि आपके बोर्ड में पूछा है, तो वो है the example of ideal black body is sun. Sun क्या है? आइडियल ब्लैक बॉडी का एग्जाम्पल है। ये ऐसी बॉडी है जो अगर इसके पास एनर्जी अगर आप फॉल कराओगे तो कुछ भी ये वापस नहीं करता, सारा का सारा एनर्जी रख लेता है, जिसको हम आइडियल ब्लैक बॉडी कहते हैं। सेकंड इसका एग्जाम्पल है फेरीज ब्लैक बॉडी, जो कि आपके एग्जाम में पूछा हुआ है और इसको आपको याद रखना है। तो फेरीज ब्लैक बॉडी क्या होगा? फेरीज ब्लैक बॉडी एक फेरी साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये ट्राई किया था बनाने का। उसके अंदर उन्होंने एक स्फीयर ले लिया और स्फीयर के बीच में यहाँ पे ऐसा छोटा सा ओपनिंग या होल कर दिया, है ना, यहाँ पे ओपनिंग करी उन्होंने और अंदर में एकदम से स्मूथ बनाने की कोशिश करी और यहाँ पे एक ऐसा शेप किंक बोलते हैं उसको उस हिसाब से बनाया। अब यहाँ से जो अंदर में स्मूथ बनाया था उसको एकदम से ब्लैक कलर्ड पेंट किया है। ब्लैक कलर पेंट करने से फायदा ये होगा कि मैक्सिमम चीजों को एब्जॉर्ब कर लेगा, वो कुछ भी वहां से रिफ्लेक्ट नहीं करेगा जैसे कि व्हाइट बॉडी में होता था। ठीक है, तो उन्होंने ऐसे किया। अब यहाँ पर हुआ कि मान के चलो इसने दस, इसमें 10 जूल एनर्जी भेजी गई लाइट के माध्यम से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भेजा गया, तो यहाँ से यहाँ पे इंसिडेंट करा और यहाँ से यहाँ टक्कर मार लिया, टक्कर मार के रिफ्लेक्शन यहाँ पे हो गया।
तो अभी चूंकि ये ब्लैक पेंटेड है और नॉन ट्रांसपेरेंट है, तो फिर ये क्या करेगा कि 10 जूल में से मैक्सिमम एनर्जी ये एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा। लेट्स से कि ये 90% एनर्जी या 0.9 इसकी एब्जॉर्प्टिविटी है उस सरफेस की, तो इसने 90% एनर्जी एब्जॉर्ब कर लिया, तो 10 जूल में से 9 जूल इसने रख लिया। तो यानी इस रे के पास जो आगे जाने के लिए बचा वो कितना बचा, रिफ्लेक्ट कितना हुआ, तो रिफ्लेक्शन 1 जूल का ही हुआ है। ओके, अब 1 जूल जब यहाँ पे इंसिडेंट करा तो फिर से यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुआ, अब रिफ्लेक्ट होकर कहीं ना कहीं आगे चला गया, तो फिर से इसका 90% ये रख लेगा, मतलब 1 जूल का 90% 0.9 जूल होता है, है ना। तो 0.9 जूल हो गया। अब बचा कितना, तो 0.1 ही बचा। सोचो 10 जूल आया था, दो टक्कर के बाद ही एनर्जी उसके पास बस 0.1 जूल ही बची है रिफ्लेक्शन के लिए। 0.1 जूल जो है फिर से यहाँ से टक्कर मारता है, फिर से 90% रख लेता है, तो यहाँ पे यानी 0.1 में 0.09 इसने रख लिया तो 0.01 बचा है। तो हर एक टक्कर में आप देखोगे तो यही हालत हो रही है, दस ही परसेंट एनर्जी बच रही है और घटते घटते point zero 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 one percent energy बच सकती है। ओके, तो अगर देखा जाए कि कुछ भी अगर चांस है निकलने का वो बहुत ही कम है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, है ना। तो हम कह सकते हैं यहाँ इस ओपनिंग से कहीं निकलेगा नहीं क्योंकि स्मॉल ओपनिंग था। जो भी एनर्जी दी गई वो सब का सब इसने आ, जो है वो घुसा लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। इसलिए हम इस स्मॉल होल को हम एक ब्लैक बॉडी की तरह ट्रीट कर सकते हैं और यही फेरिस ब्लैक बॉडी है, ये आपको लिख के आना है और 2 मार्क्स आपके मिल जाने हैं। आई बस समझ में? चलो तो इसका थोड़ा सा हम एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। In the Ferri's black body we have a hollow sphere with a small opening, hole जिसको बोलते हैं, on it. If the energy is incident through the small hole inside the hollow sphere, है ना, then since the wall is hollow sphere is painted black, it absorbs almost 99.9% जो हमने कहा था, है ना, of incident energy, uh, okay, around incident energy, around 0.01% of total energy escaped from the small hole on the sphere. Hence this small hole behaves like an ideal black body. हाँ कि ना? Very good. तो कुछ इस तरीके से कॉन्सेप्ट है आइडियल ब्लैक बॉडी का। ओके, आई बात समझ में? अब आपके क्वेश्चन आए थे उसके अंदर एमिसिव पावर का। किसका क्वेश्चन आया था? एमिसिव पावर क्या है, आपके ऑब्जेक्टिव में कहो या very short answer type question में अगर देखा जाए तो ये आया था, ठीक है। तो एमिसिव पावर क्या होता है? तो एमिसिव पावर जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि कुछ एमिशन करने की क्षमता ऐसा कुछ तो होता होगा। ओके, तो यहाँ पे पावर का मतलब ये नहीं है कि ये जूल पर सेकंड के अंदर आएगा। हमने आगे इसके पहले भी सीखा कि ये स्मॉल ए जिसको हम एब्जॉर्प्टिव पावर कहते हैं वो एक डायमेंशनलेस या यूनिट लेस क्वांटिटी है, वो रेशियो है असल में, उसका उस पावर से कोई लेना देना नहीं है, तो ये चीज़ आप समझ लो, ठीक है। तो इमिसिव पावर जिसका सिंबल असल में कैपिटल ई होता है, है ना, तो इसको कैपिटल ई से हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो क्या है असल में समझने की कोशिश करते हैं। तो emissive power is defined as the energy emitted, emission है ना, इमिसिव नाम है, यानी इमिशन होता होगा एनर्जी का, तो energy emitted due to the surface temperature of body per second, है ना, पर यूनिट एरिया। अगर हम एनर्जी जो इमिट हो रही है, मान के चलो कि इससे जो हमारे पास ये बॉडी है उससे 50 जूल एनर्जी निकल रही है, तो ये पूरे सरफेस एरिया से निकल रही है 50 जूल। अगर इसका सरफेस एरिया 2 मीटर स्क्वायर है, तो अगर हम पूछें 1 मीटर स्क्वायर से कितना निकलता होगा, तो तुम बोलेंगे 25 जूल निकल रहा है एक सेकंड में। तो जहां एक हम कह रहे थे कि 50 जूल एक सेकंड में निकल रहा है, तो ये पूरे एरिया से निकल रहा था। तो हम अगर हम यूनिट एरिया का पूछें तो कितना आया आंसर, 25 जूल पर सेकंड पर मीटर स्क्वायर। तो जो हम यूनिट एरिया में अगर हम बता रहे हैं तो फिर वो हमारा इमिसिव पावर हो गया। इससे फायदा क्या हुआ, अगर आपको ज़्यादा एरिया का निकालना है तो उस एरिया से मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो कैपिटल ई का फॉर्मूला हो गया हमारा, है ना, कैपिटल ई का फॉर्मूला क्या हो गया हमारा, एनर्जी एमिटेड पर सेकंड, सॉरी हाँ, energy emitted per second per unit surface area यहाँ पे हो गया। हमने एक एग्जांपल लिया है यहाँ पे कि मान के चलो आयरन है आपके पास, है ना, जिसका D Q by D T पचास जूल पर सेकंड है, और दूसरा हमारा क्या है, एल्यूमिनियम है, जिस जो कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे दोनों है, ये साठ जूल पर सेकंड है। ओके, अब ये यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर सरफेस एरिया बढ़ गया है, तो हमको अगर ये पता रहेगा कि एक मीटर स्क्वायर में कितना है तो हम आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। और सिमिलरली वही चीज़ इसके अंदर भी दिया हुआ है सरफेस एरिया वगैरह से, पर मेन फॉर्मूला क्या है आपको ये है, ये याद रखना चाहिए, ठीक है। चलिए अब इसका यूनिट क्या हो गया, joule per second per metre square, मतलब जूल पर सेकंड को हम वॉट कहते हैं, तो वॉट पर मीटर स्क्वायर इसकी यूनिट हो गई है, ठीक है। तो ई बराबर हो गया D Q by D T और नीचे में एरिया हो गया, ठीक। अब D Q by D T निकालना हुआ तो सिर्फ एमिसिव पावर इंटू एरिया, ये मैंने बोला था आपको करने के लिए, ठीक है। ओके चलो, अब जो इमिसिव पावर होता है ना, इमिशन करने की क्षमता वो किसकी ज़्यादा रहेगी, ऑब्वियसली ये रहेगी ब्लैक बॉडी की, क्योंकि उतना ही ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, तो ज़्यादा ये इमिशन और जो हमारा रिफ्लेक्शन है दोनों में फ़र्क है। रिफ्लेक्शन क्या है कि इंस्टेंट जो है वो प्रक्रिया है, इंस्टेंट इफेक्ट है, मतलब आपने एनर्जी भेजा और उसने लिया ही नहीं, रिफ्लेक्ट कर दिया। और इमिशन क्या है, इमिशन जो उसके पास एनर्जी होती है, उसका बॉडी का या सरफेस का टेम्परेचर होता है, उसके हिसाब से वो एनर्जी रेडिएट करता है। तो इमिशन और रिफ्लेक्शन में दोनों में फ़र्क है, या ध्यान में रखना है। ओके, तो ब्लैक बॉडी सबसे ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा था और सबसे ज़्यादा एनर्जी वो छोड़ेगा भी, उसके पास वो क्षमता है इमिट करने की। तो नॉर्मल बॉडी का एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलो दस जूल पर सेकेंड पर मीटर स्क्वायर है सेम डायमेंशन पर, और ब्लैक बॉडी का जो है वो पंद्रह जूल सेकेंड पर सेकेंड पर मीटर स्क्वायर। ये प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है, ब्लैक बॉडी से ज़्यादा एनर्जी इमिट होती है, ठीक है।
अब यहाँ पर है ना एक चीज समझना है कि अगर किसी खास टेम्परेचर पर, दोनों का टेम्परेचर हमने सेम रखा है, है ना, एक काला बॉडी और दूसरा नॉर्मल बॉडी, तो जो काला बॉडी है, है ना, उसका अगर 15 जूल पर सेकंड निकल रहा है एक मीटर स्क्वायर से, ठीक है, तो फिर वहां पर अगर देखा जाए तो इसके रिस्पेक्ट में जो है ब्लैक बॉडी के रिस्पेक्ट में ये कितना करता है। तो ये एक टर्मिनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर इतने इतना टेम्परेचर दिया जाए तो इसका कितना होना चाहिए उसके कंपेरेटिवली, किसके, ब्लैक बॉडी के कंपेरेटिवली। तो हम लोग किसी एक रेफरेंस से या किसी स्टैंडर्ड से जिस तरीके से कंपैरिजन करते हैं, वैसी कंपैरिजन के लिए एक टर्मिनोलॉजी है जिसका नाम क्या है, एमिसिविटी। क्या टर्मिनोलॉजी है भाई, एमिसिविटी। ओके, यहाँ पर एक और चीज जो यहाँ पे लिखा हुआ है हमको पढ़ना है, emissive power of black body is defined as the energy radiated per second per unit area through ideal black body. It is denoted by EB. किससे डिनोट करा जाता है, EB से। ये सिंबल आपको याद रखना है। वैसे ही एमिसिविटी क्या होता है, तो एमिसिविटी जैसे मैंने बताया आपको कि सब कुछ सारा कंडीशन सेम है, और अगर नॉर्मल बॉडी उसी कंडीशन में टेम्परेचर सेम हमने रखा और ये 10 जूल एनर्जी एक सेकंड में छोड़ रही है, है ना, पर मीटर स्क्वायर, और जो ब्लैक बॉडी है कितना छोड़ रहा, 20, तो इसका मतलब इसके कंपेरेटिवली ये कम छोड़ रहा है। तो यहाँ पर एमिसिविटी जिसको हम स्मॉल ई से रिप्रेजेंट करते हैं वो एक रेशियो की तरह डिफाइन होता है जिसको हम बोलते हैं ई अपॉन ई बी, ठीक है ना। इस रेशियो को हम क्या कहेंगे, एमिसिविटी, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद जो है यही टर्मिनोलॉजी है जो कि आपको पढ़ना है। Emissivity is the ratio of emissive power of any normal body to the emissive power of ideal black body, it is denoted by a small e, ठीक। अच्छा, स्मॉल ई कैसी क्वांटिटी है, ये है यूनिट लेस क्वांटिटी। कैसी क्वांटिटी है, यूनिट लेस क्वांटिटी। ओके, अभी नेक्स्ट है हमारा किरचॉफ्स लॉ ऑफ रेडिएशन। क्या है हमारा, किरचॉफ्स लॉ ऑफ रेडिएशन, ठीक है। ओके, चलो यही हमारे बोर्ड में था। थोड़ा रेस्ट करना है, नहीं करना है, ओके मुझे भी नहीं करना है, ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, ठीक है। चलो, तो किरचॉफ्स लॉ हमसे पूछा गया था, तो किरचॉफ्स लॉ हम समझने की कोशिश करते हैं। किरचॉफ्स लॉ के अंदर क्या होता है, मान के चलिए यहाँ पर ये आपको डेरिवेशन लिखना है, कुछ लैंग्वेज आपको डालना होगा, थोड़ा बुक से हेल्प ले सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ, आप अच्छे से समझ लो, ठीक है। किरचॉफ्स लॉ के अंदर जो है आ, ऐसा है कि किरचॉफ्स लॉ में हमें जो स्टेटमेंट है वो फाइनली याद रखना है कि जो जितना अच्छा ऑब्जर्वर होगा उतना ही अच्छा इमिटर भी होगा, ठीक है। अब यहाँ पे दो टर्मिनोलॉजी हमने पढ़ा, एक small a, small a representative है एक तरीके के से कि कितना वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर पाता है, है ना। उसके दूसरा एक टर्म है एमिसिविटी। एमिसिविटी मतलब इमिट करने की क्षमता, कितना वो इमिट कर पाएगा एनर्जी। जिसका एमिसिविटी ज्यादा होगा मतलब ज्यादा इमिट कर पाएगा। एमिसिविटी वन मतलब वो हंड्रेड परसेंट यानी वो ब्लैक बॉडी के बराबर इमिट कर पाएगा। एब्जॉर्प्टिविटी वन मतलब वो एब्जॉर्ब ब्लैक बॉडी ही है जो कि सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है एनर्जी को। एब्जॉर्प्टिविटी पॉइंट सेवन मतलब वो सत्तर परसेंट एनर्जी वो एब्जॉर्ब कर पाएगा, और ई पॉइंट सेवन मतलब वो पॉइंट सेवन या ब्लैक बॉडी के रिस्पेक्ट में वो सत्तर परसेंट एनर्जी छोड़ पाएगा। समझे क्या दोनों का मतलब? ठीक है, चलो। तब इसके अंदर क्या है कि दो बॉडी है हमारे पास, एक नॉर्मल बॉडी और दूसरा आइडियल ब्लैक बॉडी। ठीक है, अब इसको हमने सेम साइज एंड शेप का रखा है और सराउंडिंग जो है वो दोनों के लिए सेम है। हमने इसी कमरे में उसको ऐसा रखा है। ओके, जब हमने इसी कमरे में इसको रखा है तो क्या होगा, ये सेम एनर्जी इंसिडेंट करेगा, सेम साइज सब कुछ है। तो इसने भी क्यू एनर्जी इंसिडेंट करा और इसने भी क्यू एनर्जी इंसिडेंट करा। तो energy incident per second is Q, black body के लिए भी और नॉर्मल बॉडी के लिए भी। जब तुमने क्यू भेजा है तो इसका मतलब वो एब्जॉर्ब उसके हिसाब से करेगा, हमने भेजा उससे क्या मतलब है, उसको एब्जॉर्ब करना है वो कितना, वो तो उस बॉडी पे डिपेंड करेगा। अब चूंकि ब्लैक बॉडी है तो उसका ए वन होता है, तो उसने हंड्रेड परसेंट एनर्जी एब्जॉर्ब कर लिया। तो energy absorb by black body per second is Q, और नॉर्मल बॉडी कितना करेगा तो ए क्यू करेगा, हमने पढ़ा था पॉइंट सेवन है तो सत्तर जूल करेगा अगर तुमने सौ जूल भेजा है तो, और अगर पचास जूल भेजा है तो पैंतीस जूल करेगा, लाइक that, यानी सत्तर परसेंट करेगा। तो अगर पॉइंट एट है तो एट्टी परसेंट करेगा। तो जो भी ए है, ए से मल्टीप्लाई करो है ना क्यू में, तो उतनी एनर्जी वो पर सेकंड वो एब्जॉर्ब कर रहा है, ये हमको समझ में आया। अब उसके बाद ये हमें समझ में आया कि एक और चीज आपको समझना है कि चूंकि बॉडी जो है वो रूम पे रखी हुई है और ये इक्विलिब्रियम में है, ऐसा नहीं कि वो एनर्जी इंसिडेंट कर रहा है उसका टेम्परेचर बढ़ाता जा रहा है बढ़ाते जा रहा है, वो सौ पचास सौ डेढ़ सौ दो सौ तीन सौ आठ सात सौ आठ सौ हजार डिग्री सेल्सियस पहुंच गया, ऐसा नहीं है। वो थर्मल इक्विलिब्रियम में जाता है, जो भी टेम्परेचर सराउंडिंग का है वही इसका भी होगा। तो प्रीवियस थ्योरी ऑफ एक्सचेंज के हिसाब से जितना वो एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है उतना ही एनर्जी रेडिएट कर रहा होगा। तो इसका मतलब ये है कि, इसका मतलब ये है कि क्या है, सॉरी, इसका मतलब एक मिनट है ना, इसका मतलब ये है कि एनर्जी जो उसने एब्जॉर्ब किया उतना ही छोड़ेगा, यानी एनर्जी एब्जॉर्ब किया ए क्यू तो ये रिलीज भी कितना करेगा, ऑब्वियसली सेम। ब्लैक बॉडी ने एब्जॉर्ब किया है क्यू तो रिलीज भी कितना करेगा, सेम। अगर उतना नहीं रिलीज करेगा तो उसका टेम्परेचर क्या होगा, अलग हो जाएगा ना। मान के चलो उसने ज्यादा छोड़ दिया, ज्यादा एनर्जी इमिट कर दिया तो वो ठंडी पड़ जाएगी, टेम्परेचर घट जाएगा। अगर उसने ज्यादा छोड़, कम छोड़ा, इसका मतलब हॉट हो रहा है, तो ऐसा तो है नहीं, ठीक है। तो ये चीज हमें समझ में आया। अब अगर देखा जाए तो हम कैपिटल ई हमने पढ़ा था फॉर्मूला, कैपिटल ई का क्या पढ़ा, एमिसिव पावर। जितना भी एनर्जी वो इमिट करता है per unit area per unit time को हम एमिसिव पावर कहेंगे। हमने क्या पढ़ा, ए क्यू वो रेडिएट कर रहा है एनर्जी, अभी भी देखा था नॉर्मल बॉडी। तो कैपिटल ई कैसे डिफाइन करोगे, A Q upon capital A.
अच्छा, ई बी कैसे निकालेंगे? जितनी भी एनर्जी उसने रेडिएट की, तो उसने कितनी रेडिएट की थी, क्यू उसने लिया था, क्यू रेडिएट किया था, तो क्यू अपॉन ए। अब अगर हम यहाँ से रेशियो ले लें ई और ई बी का, तो ए क्यू अपॉन ए और नीचे में क्यू अपॉन ए, तो यहाँ से देखोगे तो ई अपॉन ई बी ए के बराबर हो गया, और ई अपॉन ई बी क्या था, ये तो स्मॉल ही था ना। तो यहाँ से बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशन हमें समझ में आया कि ई इक्वल्स टू ए होता है। इसका मीनिंग क्या है? क्या ये इमिसिव पावर, सॉरी इमिशन या इमिसिविटी और, अ, जो, अ, एब्जॉर्प्टिविटी है वो एक ही हो गया क्या? नहीं, एक नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि ई और ए का वैल्यू एक है। अगर ए का वैल्यू 0.7 है, है ना, तो ई का वैल्यू भी 0.7 होगा। अगर ए का वैल्यू 0.8 है तो ई का वैल्यू भी, अ, 0.8 होगा। जो ई है वो इमिशन को रिप्रेजेंट करेगा कि कितना इमिट कर रहा है, इमिट, इमिट करने की क्षमता, रेडिएशन करने की क्षमता। जो ए है वो एब्जॉर्प्शन को, अ, रिप्रेजेंट करेगा, कितना एब्जॉर्ब कर रहा है, एब्जॉर्ब करने की क्षमता को दिखाएगा, है ना। तो ये यहाँ पे स्टेटमेंट आपको लिखना है, अकॉर्डिंग टू किरचॉफ्स लॉ, है ना, uh, it is observed that the emissivity and absorptivity are same, uh, have same value, that means a good, uh, absorber is a good emitter also. अब ये जो स्टेटमेंट यहाँ लिखा हम उसको पढ़ लेते हैं। यहाँ लिखा है, uh, emissive power of any body to its absorptive power A is equal to the emissive power of black body. मतलब इसको थोड़ा सा ढंग से लिख दिया गया है। हमने क्या किया, ये जो लिखा हुआ था ना इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखा। E upon E B equals to A था, तो E अपॉन ए बराबर कितना हो गया, E B। E अपॉन ए बराबर कितना हो गया, ई बी, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो अगर आपके पास तीन बॉडी है, क्या है, तीन बॉडी है अगर आपके पास, तो मान के चलो पहले का एमिसिविटी ई वन है तो उसका और उसका एब्जॉर्प्टिविटी ए वन है, दूसरे का ई टू ए टू, तीसरे का ई थ्री ए थ्री, तो सबका ratio E one upon A, A one, E two upon A two, E three upon A three, सबका वैल्यू क्या हो जाएगा, ई बी अपॉन वन बोले तो ई बी के बराबर। आई बात समझ में है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद और हम टर्म समझ लेते हैं। यूजिंग द अबव एनालिसिस हम ये समझ सकते हैं किरचॉफ्स लॉ क्या है। We concluded that the value of emissivity is equal to the absorptivity power या absorptive power. This does not mean the absorptive power or, uh, absorptivity or emissivity are same. Here we can also say that a good absorber is a good emitter and vice versa. A good absorber is कैसा? Uh, good, a good absorber is good emitter. तो जो, जो अच्छा एब्जॉर्बर है वो बैड रिफ्लेक्टर ही हमने पहले भी बोला है, क्योंकि ए और आर का वैल्यू 1 है ओपेक बॉडी के लिए, और जो बैड रिफ्लेक्टर है वो गुड एब्जॉर्बर है। आई बस समझ में? तो ये स्टेटमेंट, ये और ये तीन अलग अलग स्टेटमेंट है, जिसका मतलब आपको समझ में आना चाहिए।
ठीक है, चलो नेक्स्ट। अब है हमारा स्टीफेंस लॉ। स्टीफेंस लॉ क्या कहता है? तो स्टीफेंस लॉ हमारा कहता है कि कोई भी ब्लैक बॉडी जो है, है ना, थोड़ा सा और बचा हुआ है, कोई भी ब्लैक बॉडी जो है वो कितनी एनर्जी पर सेकंड रेडिएट करेगा उसका एक फॉर्मूला है। वो ऑब्जर्व, वो ऑब्जर्वेशन के ऊपर वो उन्होंने फॉर्मूला निकाला था, इसका कोई प्रूफ नहीं है। उसका फॉर्मूला क्या है, उसका आप, अ, ये स्टेटमेंट देख लो। The amount of heat radiation per second through, through black body is directly proportional to its surface temperature, है ना, और area expose, surface area expose, and fourth power of its surface temperature, uh, is, uh, absolute in absolute temperature scale. मतलब टेम्परेचर को केल्विन में लेना है, तो इसका मतलब यहाँ से हमें ये समझ में आया कि D Q by D T जो है वो किस किस के प्रोपोर्शनल है। तो D Q by D T जो रेडिएशन होगा वो कैपिटल ए के मतलब सरफेस एरिया के प्रोपोर्शनल है, और किसके प्रोपोर्शनल है, टेम्परेचर के पावर, टेम्परेचर के पावर, अरे यार सॉरी, सरफेस एरिया के प्रोपोर्शनल है और टेम्परेचर के पावर फोर के प्रोपोर्शनल है। आई बात समझ में? ठीक है। अच्छा, तो ये जब ये मिल जाता है तो क्या बन जाता है, ये बन जाता है D Q by D T equals to A T raise to four. अभी ये असल में प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, सिग्मा। सिग्मा बोले तो, सिग्मा बोले तो surface, sorry, Stefan Boltzmann constant, और सिग्मा का वैल्यू कितना हो जाएगा, और ये ब्लैक बॉडी का है ऐसा, है ना, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, सिग्मा का वैल्यू हो जाएगा पाँच छः सात, five point six seven into ten to minus eight watt per metre square kelvin four. आई बस समझ में? हाँ, तो कुछ इस तरीके से होता है। जब आप रिवाइज कर रहे होगे अगर ये लास्ट टाइम में, तो आप इसको टू एक्स या वन पॉइंट फाइव एक्स के स्पीड पे देख सकते हो मेरे हिसाब से, ठीक है ना, ऐसा है। ओके चलो, अब अगर सिग्मा का यूनिट निकालना हुआ तो D Q by D T बराबर sigma A T raise to four है ब्लैक बॉडी के लिए, है ना। तो सिग्मा यहाँ से क्या हो जाएगा, D Q by D two, D Q by D T, असल में जूल पर सेकंड मतलब वॉट, और ए मतलब मीटर स्क्वायर, और टी का पावर फोर मतलब केल्विन का पावर फोर, कहीं ना कहीं ये सिग्मा की यूनिट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद अगर मान के चलो कि, अ, हमने अगर, अ, इमिशन, इमिसिविटी की बात हम जब कर रहे हैं, क्योंकि एनर्जी रेडिएशन मतलब इमिशन की बात हो रही है, तो इमिसिविटी का फॉर्मूला होता है ई अपॉन ई बी। तो अब ई निकालना हुआ तो ई बी इंटू क्या करोगे, ई करोगे, है ना। तो यहाँ पे ई बी का फॉर्मूला हमने सीखा क्या, ठीक है, सॉरी, हाँ, हमने ई बी का क्या फॉर्मूला सीखा, ई बी का फॉर्मूला हमने सीखा, आ, ये, आ, sigma A T raise to four, उसमें ई से मल्टीप्लाई कर दो, तो energy radiation for any body, normal body के लिए क्या हो जाएगा, उसमें बस ई डाल देना है, है ना। और ई वन होता है ब्लैक बॉडी के लिए, व्हाइट बॉडी के लिए ई जीरो हो जाएगा, है ना। तो कुछ इस तरीके से ये फॉर्मूला से निकल सकता है, ठीक है। वैसे ही एक ये बेसिक क्वेश्चन है जो कि आप देख लेना, है ना, देख सकते हो ये चीज़ मैं वहाँ पे डालूंगा तो आप देख लेना।
अब उसके बाद एक और क्वेश्चन है नेट हीट लॉस और गेन, ठीक। नेट हीट लॉस और गेन में क्या क्या हमको समझना है, ठीक। आ, एक सरफेस टेम्परेचर है ना टी, और दूसरा है सराउंडिंग टेम्परेचर। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि हीट लॉस या हीट गेन कब हो रहा है, मान के चलो सराउंडिंग का टेम्परेचर है आपका तीस डिग्री सेल्सियस और यहाँ पर आ, जो बॉडी का टेम्परेचर है वो है आपको पचास डिग्री सेल्सियस। तो बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है, सराउंडिंग का कम है, तो क्या होगा, हीट का लॉस होगा, इसमें से एनर्जी निकल के बाहर जाएगी। तो इसका मतलब दो चीज़ें साइमल्टेनियसली हो रही थी, एक D Q by D T R मतलब रेडिएशन या इमिशन, और दूसरा हो रहा था एब्जॉर्प्शन। अगर रेडिएशन ज़्यादा है एब्जॉर्प्शन से तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब वो नेट हीट लॉस होगा। तो कैसे ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, वो हम समझते हैं। तो D Q by D T अगर रेडिएशन की बात करें तो उसके अंदर हमने देखा है कि ये वाला फॉर्मूला आएगा sigma E A T raise to four. अगर एब्जॉर्प्शन वाली बात करें तो हमको पता है ई और ए का वैल्यू बराबर ही होता है, तो उसके अंदर आएगा कितना हमारा sigma E A T raise to four, लेकिन सॉरी गलती कर दी मैंने, सिग्मा एक चीज में गलत लिखा है, ये है आपका सिग्मा ए ए, ई की जगह ए आ जाएगा, है ना, और इसमें सराउंडिंग पे ये डिपेंड करेगा, तो T S raise to four. Absorption किस पे डिपेंड करेगा, सराउंडिंग पे, और रेडिएशन किस पे डिपेंड करेगा, सरफेस टेम्परेचर मतलब बॉडी के टेम्परेचर पे। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है और ये फॉर्मूला बन जाता है। हमको पता है कि रेडिएशन अगर ज्यादा हो रहा है तो हीट लॉस होगा, अगर रेडिएशन कम हो रहा है, एब्जॉर्प्शन ज्यादा है तो हीट गेन होगा। पर जो भी हो, अगर हम हीट लॉस की बात करेंगे तो यहाँ पे माइनस करेंगे रेडिएशन को, रेडिएशन में से एब्जॉर्प्शन को, तो यहाँ पे आएगा हमारा sigma E A T raise to four और sigma A A small A absorptivity, capital A हमारा सरफेस एरिया और टी एस जो है वो सराउंडिंग का टेम्परेचर। यहाँ से सिग्मा ई ए कॉमन आ जाएगा क्योंकि हमको पता है ई बराबर ए होता है, तो T raise to four minus T S raise to four, इसके ऊपर सवाल आया है तो आप समझ सकते हो, ठीक है। रेट ऑफ कूलिंग क्या हो जाएगा, तो रेट ऑफ कूलिंग हमको पता है कि D Q by D T बराबर sigma E A T raise to four minus ऐसा होता है, ये हीट लॉस है। तो अगर आपने D Q by D Q को इधर ही छोड़ा और डी टी को इधर रखा, अब ये डी क्यू जो अमाउंट ऑफ एनर्जी निकल रही है तो उससे असल में उसका बॉडी का टेम्परेचर कम होगा, है ना। तो एक हमने फॉर्मूला पढ़ा है कैलोरीमेट्री में एम एस डेल्टा टी, तो यहाँ पे हम रख देंगे डी क्यू बराबर एम एस डी टी, तो कहीं ना कहीं ऐसा हो जाएगा। फिर से स्मॉल डी टी जो टाइम वाला फैक्टर अगर नीचे लेके आए तो डी टी जो टेम्परेचर का डिफरेंस है अपॉन डी टी जो टाइम है, तो इसको हम रेट ऑफ कूलिंग कहेंगे, sigma E upon M S और कुछ ऐसा हो जाता है। यही न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग में जाके कन्वर्ट हो जाता है। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अंदर सिंप्लीफाइड वर्जन क्या था, ये है सिंप्लीफाइड वर्जन, कहीं ना कहीं इसको हम यहाँ पे डेराइव नहीं सीखेंगे, ये नहीं आता है अपने पार्ट में, हम फाइनल ये यूज करेंगे।
तो D T upon D T बराबर K T minus T S. T क्या है, ये बॉडी टेम्परेचर है जो कि असल में एवरेज टेम्परेचर से निकल के आता है। मान के चलो 50 से 40 हो गया तो एवरेज कितना हो गया 45, यानी 45 रखना है बॉडी टेम्परेचर। और टी एस क्या है, सराउंडिंग टेम्परेचर। समझ आया? ठीक है, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा, इस पे के ऊपर ये सवाल है, ठीक है, विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। नेक्स्ट हमारा क्या है, विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, ठीक है। देखो अब विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या होता है, ध्यान से समझना कि जब भी किसी बॉडी का आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, ये आपकी बॉडी है, आपने अगर टेम्परेचर इसका बढ़ाते चले गए तो ये कहीं ना कहीं कुछ एक खास रेडिएशन इमिट करता है जो कि सबसे ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर ये रेड हॉट दिख रहा है, ये आयरन, इसका मतलब उसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो सीरीज हमने पढ़ी थी, है ना, radio wave, microwave, infrared, red और ये सारी चीज़ें, तो रेड सबसे ज़्यादा हुआ, मतलब हज़ार में 800, हज़ार में कितना 800, ये किसी खास टेम्परेचर पे मान के चलो यहाँ, तो उसका ये मैक्सिमम ये है। तो ऐसा नहीं कि ये बाकी वेव्स रेडिएट नहीं किए, बाकी भी किए, लेकिन सबसे ज़्यादा क्या किया, रेड वाला। जब हम और टेम्परेचर बढ़ाएंगे, है ना, तो फिर मान के चलो ये ब्लू कलर हो गया, मतलब अब ये जब टेम्परेचर तुमने बढ़ा दिया तो ये अभी ब्लू ज़्यादा कर रहा है, नहीं हज़ार में 800 अब ब्लू है, बाकी लोग भी हैं 200 में। तो यानी इसका मतलब ये है जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ये जो शिफ्ट होता है ये छोटे वेवलेंथ की तरफ शिफ्ट होता है। तो विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ यही है, any body which is above 0 kelvin radiates electromagnetic waves of different wavelength, ठीक है, of electromagnetic series. On increasing the temperature, है ना, on increasing the temperature of body the wavelength of electromagnetic wave corresponding to maximum radiation, जो मैक्सिमम रेडिएशन होगा, है ना, ऐसे नहीं कि बाकी वेवलेंथ वाले नहीं है, लेकिन जो करस्पॉन्डिंग टू मैक्सिमम वेवलेंथ है शिफ्ट टुवर्ड्स शॉर्टर वेवलेंथ, यही हमारा है विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, है ना। इसमें लैम्डा और टी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, सॉरी, है ना, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो लैम्डा क्या हो जाएगा, छोटी की तरफ शिफ्ट करेगा, और लैम्डा और टी का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है जो कि बी के बराबर होता है। इसमें बी की जो वैल्यू है वो होती है two point eight nine eight into ten raise to minus three metre kelvin. आई बात समझ में? तो कहीं ना कहीं ये आपको ध्यान में रखना है। ये हमारा समाप्त हो गया, दो चैप्टर हमने फिनिश कर लिया ना, वैसे देखा जाए तो, लेकिन वैसे हमारे स्टेट बोर्ड के हिसाब से एक ही चैप्टर है। आई बात समझ में सब कुछ अच्छे से? आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा ये चीज़। और इसी के साथ kinetic theory of gases and radiation खत्म हुआ।
और तीन लेक्चर हमने लिए, बहुत अच्छे से किए। इसको आप बार बार रिवाइज करो एग्जाम के के टाइम पे ज़रूर आपको इसको 1.5x पर देख करके जाओ, आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। हम लोग और एक लेक्चर करेंगे, अभी नहीं बाद में करेंगे, जिसके अंदर हम न्यूमेरिकल करेंगे, कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे डिस्कस करेंगे, है ना। और आप बने रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और जल्दी से आप हैप्पी न्यू ईयर मना करके फिर से पढ़ाई में लग जाओ। न्यू ईयर आने वाला है, तो मेरी आपकी शुभकामनाएं, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है एग्ज़ाम के लिए भी और नई नए साल के लिए। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।